चलिए, तो आज की जो हमारी क्लास रहेगी किस पर रहेगी? इंफ्रा क्लास यूथीरिया। और इंफ्रा क्लास यूथीरिया का जनरल कैरेक्टर हम लोगों ने पढ़ लिया प्रीवियस क्लासेस में। तो उसमें एक स्टेटमेंट मैंने बताया था कि इंफ्रा क्लास यूथीरिया को 16 लिविंग ऑर्डर में क्या किया गया है, डिवाइड किया गया है या बांटा गया है। तो उसमें पहला जो ऑर्डर है उसको हम लोग बोलते हैं इंसेक्टिवोरा। तो यहाँ पर फर्स्ट ऑर्डर डाल दीजिए heading, order first Insectivora, order first Insectivora. Sir Insectivora क्यों कहा जा रहा है इसको? क्या ये इंसेक्ट होता है? अरे नहीं, ये इंसेक्ट ईटर होता है, यानी कि इस ऑर्डर में जितने भी ऑर्गेनिज्म को इंक्लूड किया गया वो इंसेक्ट को खाने वाले होते हैं। तो लिख लीजिए, इस ऑर्डर में सबसे छोटे, इस ऑर्डर में सबसे छोटे व प्रिमिटिव मैमल्स को, इस ऑर्डर में सबसे छोटे व प्रिमिटिव मैमल्स को, स्मॉल व प्रिमिटिव मैमल्स को शामिल किया गया है, प्रिमिटिव मैमल्स को शामिल किया गया है। फॉर एग्जांपल श्रिव, छछूंदर। तो इंसेक्टिवोरा के अंदर जो ऑर्गेनिज्म इंक्लूड किया गया है वो कौन है? Shrew, S H R E W, shrew मतलब छछूंदर। और ये सबसे छोटा स्तनधारी होता है। तो आगे ब्रैकेट में लिख दीजिएगा स्मॉलेस्ट मैमल्स, ठीक है। श्रिव जो है ये सबसे छोटा स्तनधारी है। तो छछूंदर क्या है? एक मैमल है, ठीक है, बच्चे पैदा करता है। फिर इसी में ही एक और एग्जाम्पल आपका आता है श्रिव के साथ साथ, erinaceus, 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 E R I N A C E U S, erinaceus. इसको हम लोग कांटा चूहा भी कहते हैं, ठीक है। एरिनेशियस को हम लोग कांटा चूहा भी कहते हैं, या इसको हम लोग पैराइकाइनस के नाम से भी जानते हैं। P A R A E Paraechinus, P A R A E Paraechinus, C H I N U S, Paraechinus के नाम से भी इसको जानते हैं, कांटा चूहा, ठीक है, या जाहक या झाऊ चूहा, ठीक है, इसके हिंदी नाम है। सेकेंड ऑर्डर लिख लीजिए यहाँ पर, ऑर्डर फर्स्ट हमारा हो गया इंसेक्टिवोरा, ऑर्डर सेकेंड लिख लीजिए डर्मोप्टेरा, Order second Dermoptera, D E R M O P T E R A, Dermoptera. ये इंपॉर्टेंट ऑर्डर है और क्लासिफिकेशन यदि आता है तो आप ये 16 ऑर्डर्स को यदि याद करके लिख देते हैं तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। इसमें लिख लीजिए, इस ऑर्डर में, डर्मोप्टेरा में, इस ऑर्डर में उड़ने वाले, उड़ने वाले लीमर्स को L E M U R, उड़ने वाले लीमर को शामिल किया गया है। उड़ने वाले लीवर, अ, लीमर्स को शामिल किया गया है। अगला पॉइंट, इन सदस्यों में, इन सदस्यों में चर्म प्रसर, इसकी हिंदी है चर्म प्रसर, जिसको इंग्लिश में कहते हैं पेटेजियम। इन सदस्यों में patagium, P A T A G I U M, इन सदस्यों में पेटेजियम चर्म प्रसर इसको हिंदी में कहते हैं, पाया जाता है। पेटेजियम पाया, पेटेजियम होता क्या है? ये एक स्किन की ही हम ये कह सकते हैं एक मॉडिफिकेशन होता है इसके लिम्स में, राइट। जब ये अपने लिम्स को फैलाता है तो एक लेयर बन जाती है स्किन की, जिसके कारण क्या होता है ये हवा में जंप लगा सकता है। तो हम ये कह सकते हैं उड़ने वाले, एक्चुअल में उड़ते नहीं है मैमल्स, कोई भी नहीं उड़ता, लेकिन ये क्या करते हैं जंप लगा सकते हैं एक पेड़ से दूसरे पेड़ पर, ठीक है, हवा में ही, तो उसको कहा जाता है उड़ने वाले। तो पेटेजियम पाया जाता है जो एक पेड़ से, जो एक पेड़ से दूसरे पेड़ पर छलांग लगाने में, जो एक पेड़ से दूसरे पेड़ पर छलांग लगाने में मदद करता है। एग्जाम्पल में लिख लें इस ऑर्डर में, Galeopithecus, G A L A E O P I T H E C U S, E C U S, Galeopithecus. इसको हम लोग फ्लाइंग लीमर के नाम से जानते हैं, flying lemur, L E M U R, flying lemur के नाम से इसको जाना जाता है, ठीक है। और इसकी जो दो स्पीसीज हैं वो साउथ ईस्टर्न एशिया, दक्षिण पूर्वी एशिया में पाई जाती हैं। तो ब्रैकेट में लिख लीजिए, इसकी मात्र दो स्पीसीज पाई जाती हैं। किसकी?
गैलियोपिथिकस की, जिसको हम लोग फ्लाइंग लीमर के नाम से जानते हैं, तो ब्रैकेट में कर दो। इसकी दो स्पीसीज, इसकी दो स्पीसीज साउथ ईस्टर्न एशिया, दक्षिण पूर्वी एशिया में पाई जाती हैं, में पाई जाती हैं। तो ऑर्डर थ्री जो हमारा होगा वो है कायरोप्टेरा। ऑर्डर थर्ड हमारा कौन सा है? कायरोप्टेरा। इसमें लिख लें, इंपॉर्टेंट है। इस ऑर्डर में, ये इंपॉर्टेंट ऑर्डर है कायरोप्टेरा थर्ड। इस ऑर्डर में ट्रू फ्लाइंग मैमल्स, इस ऑर्डर में ट्रू फ्लाइंग मैमल्स को इंक्लूड किया गया है। इस ऑर्डर में ट्रू फ्लाइंग मैमल्स को इंक्लूड किया गया है, यानी कि सत्तर प्रकार के उड़ने वाले मैमल्स को रखा गया है। अगला पॉइंट, इन मेंबर्स के, इन सदस्यों के फोर लिम्ब्स अग्रपाद व हाइंड लिम्ब्स पश्चपाद, इन सदस्यों के फोर लिम्ब व हाइंड लिम्ब्स के बीच, हाइंड लिम्ब्स के बीच स्किन, हाइंड लिम्ब के बीच स्किन that means त्वचा फैल जाती है, फैल जाती है, जिससे, जिससे patagium, P A T A G I U M, जिससे पेटेजियम का निर्माण होता है, जिससे पेटेजियम का निर्माण होता है। और यह पेटेजियम, और यह पेटेजियम फ्लाइंग में, दैट मीन्स उड़ने में, यह पेटेजियम उड़ने में, फ्लाइंग में सहायता करता है, अगला पॉइंट, कायरोप्टेरा में स्पेशली बैट वगैरह को रखा गया है, चमगादड़ वगैरह को रखा गया है, तो उनके अंदर एक स्पेशली एक स्पेसिफिक कैरेक्टर पाया जाता है। तो अगला पॉइंट लिख लें, इन सदस्यों में एक स्पेशल टाइप की, इन सदस्यों में एक स्पेशल टाइप की रेडार प्रणाली, एक स्पेशल टाइप की radar, R A D A R, एक रेडार प्रणाली विकसित होती है, एक रेडार प्रणाली विकसित होती है या पाई जाती है, विकसित होती है, जिससे, जिससे यह, जिससे यह सदस्य, जिससे यह सदस्य अपने, जिससे यह सदस्य अपने इकोलोकेशन, जिससे यह सदस्य अपने इकोलोकेशन, जिससे यह सदस्य अपने इकोलोकेशन को, जिससे यह सदस्य अपने इकोलोकेशन को पता कर सकते हैं। इकोलोकेशन कहने का मतलब होता है कि आपको पता है ये नॉक्टर्नल होते हैं, रात्रिचर होते हैं, रात में ही निकलते हैं बैट, राइट। तो ये क्या करते हैं कि दूर से ही, मतलब ये इतनी तेज साउंड को प्रोड्यूस करते हैं कि जैसे इको पे, इको जो है इको साउंड से ही रिलेटेड है, और इको लोकेशन that means ये जब साउंड को प्रोड्यूस करते हैं तो वो साउंड कई दूर तक जाकर के किसी ऑब्जेक्ट से टकरा करके और वापस क्या होता है, इनको सुनाई पड़ता है, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो रेडार, ये जो क्षमता पाई जा रही है, ये जो प्रणाली है साउंड को छोड़ना और साउंड को छोड़ करके किसी ऑब्जेक्ट से या किसी आ, हम ये कह सकते हैं सब्सटेंस से टकरा करके इनके कानों में पहुंचना, ठीक है। और ये जो क्षमता है, राइट, ये जो इकोलोकेशन है ये किस तरीके से होता है ये अभी आगे लिखते हैं। तो मैंने क्या पता बताया कि इकोलोकेशन पाया जाता है या अपने इकोलोकेशन में, सॉरी, अपने इकोलोकेशन में या इकोलोकेशन के पता लगाने में सहायता करता है, पता लगाने में सहायता करता है। अर्थात, अर्थात बैट में, that means चमगादड़ों में, अर्थात बैट में, that means चमगादड़ों में पचास हजार fifty thousand per second hertz, fifty thousand per seconds hertz, अर्थात चमगादड़ों में, बैट में पचास हजार पर सेकेंड हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी की की फ्रीक्वेंसी की फ्रीक्वेंसी की आवाजें निकालते हैं, फ्रीक्वेंसी की आवाजें निकालते हैं जो किसी ऑब्जेक्ट से टकराकर, जो किसी ऑब्जेक्ट से टकराकर वापस इको होकर, ECO, वापस इको होकर बैट के पास या चमगादड़ के पास आती हैं, जिससे जिससे चमगादड़ या बैट काफी दूर से ही काफी दूर से ही लोकेशन का पता कर लेते हैं। ठीक है, इससे चमगादड़ काफी दूर से ही लोकेशन का पता कर लेते हैं। और इसमें एक और खास बात है बैट्स में, बैट्स में खास बात क्या है कि इनके अंदर इनके अंदर जो टेस्टिस होते हैं, डेफिनेटली ये मैमल्स हैं, तो इनके अंदर जो टेस्टिस होते हैं वो इनके एब्डोमेन रीजन में पाए जाते हैं, मतलब उदर गुहा में पाए जाते हैं। लेकिन जैसे ही ब्रीडिंग सीजन का टाइम आता है, इनमें स्क्रोटम भी पाया जाता है, लेकिन स्क्रोटम में टेस्टिस ना होकर कहाँ पाए जाते हैं, एब्डोमेन रीजन में पाए जाते हैं, राइट। ये इनका एक स्पेसिफिक रीजन एक और भी है। और जब इनका ब्रीडिंग सीजन होता है तो ये अपने ब्रीडिंग सीजन में क्या करते हैं, टेस्टिस को स्क्रोटम के अंदर लाते हैं, राइट, और वहां पर स्पर्मेटोजेनेसिस की क्रिया करके स्पर्म्स का फॉर्मेशन करवाते हैं मेल के पर्सन में, ऐसा पाया जाता है। तो यहां पर कुछ एग्जाम्पल है, लिख लो, एक एग्जाम्पल लिख लो, Desmodus, Desmodus, D E S M O D U S, Desmodus, इसको हम लोग वैम्पायर वेट के नाम से जानते हैं। वैम्पायर वाली मूवी देखे होंगे आप लोग, वैम्पायर बैट के नाम से जानते हैं, क्योंकि इनकी बहुत सारी स्पीसीज पाई जाती हैं, ठीक है। तो जो डेस्मोडस है इसकी भी बहुत सारी स्पीसीज हैं। एक और लिख लो, टेरोपस, टेरोपस। इस टेरोपस को हम लोग फ्लाइंग फॉक्स के नाम से जानते हैं। इसको अगर आप गूगल पे सर्च करेंगे तो इनका पिक बन के आएगा, आप वहां पर देख सकते हैं कि कैसे लगते हैं। फ्लाइंग फॉक्स के नाम से जानते हैं। तो इसकी फ्लाइंग फॉक्स की भी बहुत सारी स्पीसीज पाई जाती हैं। एक और लिख लीजिए, वेस्परटिलियो, वेस्परटिलियो, T E sorry T I L I O, Vespertilio. तो जो वेस्परटिलियो है इसको हम लोग इंसेक्टिवोरस कहते हैं, और जो टेरोपस है ये फ्रूगिफोरस होता है, दैट मीन्स फ्रूगिवोरस होता है, ये फ्रूट को खाता है और ये इंसेक्ट को खाता है। कौन? वेस्परटिलियो। तो इसको हम लोग इंसेक्टिवोरस के नाम से भी जानते हैं या इंसेक्टिवोरस कहते हैं, इंसेक्टिवोरस बैट, इंसेक्टिवोरस बैट, ठीक है। तो इस तरीके से हमारा थर्ड ऑर्डर कंप्लीट हुआ कायरोप्टेरा। अब जो हमारा नेक्स्ट फोर्थ ऑर्डर है उसको हम लोग बोलते हैं इडेंटेटा। नेक्स्ट हमारा ऑर्डर है फोर्थ इडेंटेटा, हेडिंग डाल दो इडेंटेटा। तो फोर्थ हमारा ऑर्डर है इडेंटेटा। इसमें लिखें इन सदस्यों में, इन मेंबर्स में टीथ, टीथ एब्सेंट होते हैं, यानी कि इडेंटेटा ऑर्डर में जितने भी मैमल्स को इंक्लूड किया गया है इनमें टीथ नहीं होते हैं। यदि होते हैं तो कैसे होते हैं ये भी लिख लो। इन सदस्यों में टीथ एब्सेंट होते हैं, यदि टीथ होते भी हैं, इन सदस्यों में टीथ एब्सेंट होते हैं, यदि टीथ होते भी हैं तो केवल मोलर टीथ, मोलर टीथ पाए जाते हैं। यदि टीथ इनमें पाए जाएंगे, दांत इसमें होंगे, तो केवल कौन से होंगे? मोलर वाले दांत पाए जाएंगे। अगला पॉइंट लिख लो, इन सदस्यों की स्नाउथ, इन सदस्यों की स्नाउथ, या इसको हम लोग प्रोथ भी कहते हैं, प्रोथ, स्नाउथ या प्रोथ, लंबी, लॉन्ग, मतलब कि इसमें हम ये कह सकते हैं इनकी जो, अ, मुख है, जो माउथ है, वो आगे की ओर लंबा होता है, स्नाउथ बनाता है, ठीक है, प्रोथ बनाता है, ये लंबा होता है, लॉन्ग, कॉमा टंग comma tongue, प्रोथ कैसा होगा, लॉन्ग होगा, कॉमा टंग लॉन्ग, टंग भी इसमें कैसी होगी, लॉन्ग होगी, comma tongue long and smooth होती है, एंड स्मूथ चिकनी होती है। अब इसकी टंग जो चिकनी है, स्मूथ है, जिस कारण ये क्या होते हैं, एंट को इजीली तरीके से खा लेते हैं, राइट। और इसकी जो टंग होगी ये प्रोस्टिबल होगी, that means अंदर से बाहर की ओर निकल आएगी, प्रोटिजेबल होगी। तो स्नाउथ जो होता है या प्रोथ होता है वो लॉन्ग होता है, टंग लॉन्ग एंड स्मूथ होती है, ठीक है, स्मूथ होती है। अगला पॉइंट, यह अधिकतर, यह अधिकतर चींटीखोर, दैट मीन्स एंट ईटर, या अधिकतर चींटीखोर एंट ईटर, चींटी को खाने वाले होते हैं, या अधिकतर एंट ईटर चींटीखोर होते हैं। अगला पॉइंट, यह सदस्य, यह सदस्य टेरेस्ट्रियल या सदस्य टेरेस्ट्रियल दैट मीन्स, अ, भूमि पर पाए जाने वाले या स्थल पर रहने वाले, या टेरेस्ट्रियल तथा एर्बोरियल वृक्षवासी, एर्बोरियल वृक्षवासी होते हैं, टेरेस्ट्रियल या वृक्षवासी होते हैं। तो इसमें एग्जाम्पल लिख लीजिए, एक एग्जाम्पल लिखें इसमें Bradypus, Bradypus, B R A D Y P U S, Bradypus. और जो ब्रेडिपस है इसको हम लोग एर्बोरियल, एर्बोरियल स्लॉथ के नाम से जानते हैं, एर्बोरियल स्लॉथ के नाम से भी जाना जाता है। ये, अ, वृक्षवासी एंट ईटर है, या हम कह सकते हैं चींटीखोर है। एक और है मिर्मिकोफेगा, Myrmecophaga, M Y R M E C O P H O G A, Myrmecophaga या मिर्मिकोफेगा, इसको हम लोग जियांट एंट ईटर के नाम से जानते हैं, यानी कि बहुत बड़ा ये होता है, जियांट मतलब दैत्य, जियांट एंट ईटर के नाम से इसको जाना जाता है, चींटीखोर के नाम से जाना जाता है, मिर्मिकोफोगा। एक और लिख लो, डेजिपस। डेजिपस, जो डेजिपस है इसको हम लोग आर्मेडिलो के नाम से भी जानते हैं, A R M A D I double L O, armadillo, ठीक है। तो ऑर्डर नंबर जो फोर है इडेंटेटा, ऑर्डर नंबर फोर इडेंटेटा में सारे के सारे जो यहाँ पर ऑर्गेनिज्म इंक्लूड किए गए हैं या मैमल्स इंक्लूड किए गए हैं वो एक्चुअली में कैसे होते हैं, चींटीखोर होते हैं, राइट। और इनमें टीथ नहीं पाए जाते हैं और पाए जाते हैं तो मोलर टाइप के होते हैं, ठीक है। और इनमें जो स्नॉथ होती है या जो प्रोथ होता है वो लॉन्ग होता है, टंग लॉन्ग होती है, प्रोस्ट्यूबल होती है और स्मूथ होती है, ठीक है। और यहाँ पर हम लोगों ने एग्जाम्पल कौन कौन से देखे, ब्रेडिपस हो गया, मिर्मिकोफोगा हो गया और डेजिपस हो गया। ये तीन इंपॉर्टेंट जो यहाँ पर मैमल्स हैं उनको इंक्लूड किया गया है। इसके बाद में फिफ्थ ऑर्डर देखिए हम लोग, तो पांचवा ऑर्डर यहाँ पर कौन सा है, फोलिडोटा। इसके बारे में लिख लो। इस ऑर्डर में जो ऑर्गेनिज्म इंक्लूड किए गए हैं या मैमल्स रखे गए हैं उनके कैरेक्टर कैसे हैं, तो लिखें, इन सदस्यों की बॉडी पर, इन सदस्यों की बॉडी पर हॉर्नी प्लेट्स, श्रृंगई प्लेट्स, इन सदस्यों की बॉडी पर हॉर्नी प्लेट्स, इन सदस्यों की बॉडी पर हॉर्नी प्लेट्स that mean संग्रही प्लेट्स पाई जाती हैं। यानी कि इनकी बॉडी जो होगी, इनकी बॉडी की स्किन के ऊपर आप देखेंगे तो प्लेट्स लाइक संरचनाएं स्थित होती हैं, ठीक है। अगला पॉइंट लिख लें, इनमें प्रोथ या स्नाउथ, इनमें प्रोथ या स्नाउथ, इनमें प्रोथ या snout long comma tongue long and smooth comma tongue long and smooth होती है। इनमें भी जो टंग है वो लंबी होगी और स्मूथ होगी। तो स्मूथ होगी तो डेफिनेटली क्या होगा, ये एंट ईटर होंगे ये भी, ठीक है। लेकिन इनकी बॉडी के ऊपर आप देखेंगे कि हॉर्नी प्लेट्स लाइक स्ट्रक्चर्स पाए जाते हैं। अगला पॉइंट, यह सदस्य भी, एंट ईटर चींटीखोर, यह सदस्य भी एंट ईटर चींटीखोर होते हैं, चींटीखोर होते हैं। अगला पॉइंट, इनमें भी टीथ एब्सेंट होता है या इनमें भी टीथ एब्सेंट होते हैं। यहां पर एक एग्जांपल दिया गया है pangolins, pangolins P A N G O pangolins L I N S pangolins. इसको हम लोग स्केली एंट ईटर के नाम से जानते हैं, S C A L Y scaly ant eater. तो जो यहाँ पर एग्जांपल दिया गया है पेंगोलिन्स, ये पेंगोलिन्स स्केली एंट ईटर है। सर इसको क्यों सेकेंड ऑर्डर में रख दिया? अरे भैया इसकी जो बॉडी है वो स्मूथ ना होकर के, इसके बॉडी पर हेयर ना होकर के क्या पाए जा रहे हैं, हॉर्नी प्लेट्स पाए जा रहे हैं। पूरी बॉडी, पूरी बॉडी पर क्या पाई जाती है, प्लेट्स लाइक स्ट्रक्चर पाए जाते हैं, जिस कारण इसको वहां से हटा करके एक ऑर्डर दिया गया जिसको हम लोग बोल रहे हैं फॉलियोडोटा। तो फॉलियोडोटा के अंतर्गत इसको इंक्लूड कर दिया गया। इसके बाद में हमारा जो सिक्स ऑर्डर है वो है रोडेंशिया। रोडेंशिया में डेफिनेटली आप जानते हैं, इसका नाम ही जैसे दर्शा रहा है रोडेंशिया कि इसके अंदर रोडेंट को रखा जाएगा, लाइक रैट वगैरह को यहाँ पर रखा जाएगा, चूहों को रखा जाएगा, ठीक है। तो नेक्स्ट ऑर्डर जो हमारा पड़ेगा सिक्स, जिसका नाम है रोडेंशिया। नेक्स्ट ऑर्डर हमारा कौन सा है, सिक्स, रोडेंशिया। इसमें लिखे हैं यह सबसे बड़ा ऑर्डर माना जाता है, यह सबसे बड़ा ऑर्डर माना जाता है। That means इसके अंदर बहुत ही ज़्यादा रोडेंट्स के स्पीसीज पाई जाती हैं, ठीक है। यह सबसे बड़ा ऑर्डर माना जाता है। नेक्स्ट पॉइंट, यह एनिमल, यह एनिमल या मैमल स्मॉल व फास्ट रनर होते हैं। यह एनिमल स्मॉल होते हैं, छोटे होते हैं, लेकिन बहुत तेजी से भागते हैं, आप चूहे को पकड़ नहीं पाते हैं जल्दी से। स्मॉल व फास्ट रनर होते हैं, स्मॉल व फास्ट रनर होते हैं। अगला पॉइंट, यह अधिकतर हर्बीवोरस, यह अधिकतर हर्बीवोरस व कुछ ओमनीवोरस व कुछ ओमनीवोरस that mean सर्वाहारी मैमल्स होते हैं।
मैमल्स होते हैं। तो आपको पता है कि यहाँ पर अधिकतर जो होंगे वो कैसे होंगे, हर्बीवोरस होंगे और कुछ ओमनीवोरस होते हैं। लेकिन अगर हम इनके टीथ की बात करें तो टीथ में इनमें ओमनीवोरस जो सदस्य होते हैं इंसीजर नहीं पाए जाते हैं, इंसीजर सॉरी कैनाइन दांत नहीं पाए जाते हैं। जो कैनाइन होते हैं, ठीक है, जो रदनक दांत होते हैं वो मांस को फाड़ने में काम करते हैं, लेकिन यहाँ पर कैनाइंस नहीं पाए जाते, नेचुरली कैनाइंस यहाँ पर नहीं पाए जाते। तो हम कह सकते हैं ये ओमनीवोरस यानी सर्वाहारी कब होते हैं, यानी कि ये हर्बीवोरस तो है ही है, लेकिन इसके साथ साथ यदि इसको कुछ सदस्यों को मीट मांस मिल जाता है तो उसको भी ये क्या करते हैं, चट कर जाते हैं, खा लेते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता इनको, ठीक है। और जो हर्बीवोर्स होते हैं, जो हर्बीवोर्स होते हैं इनके अंदर ये फूड खाते कैसे हैं, तो फूड जो है ये कुतर कुतर के खाते हैं, मतलब कुतरते हैं छोटे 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 पार्ट्स में, उससे खाते हैं, राइट। अगला पॉइंट लिख लें, इनके प्रत्येक जॉ में, इनके प्रत्येक जॉ में अब ये कुतरते हैं तो डेफिनेटली क्या है, इनमें रदनक सॉरी इनमें कृंतक दांत पाए जाएंगे। प्रत्येक सदस्य में या इन सदस्य के प्रत्येक जॉ में कृंतक दैट मीन्स इंसीजर, कृंतक दैट मीन्स इंसीजर टीथ पाए जाते हैं, इंसीजर टीथ पाए जाते हैं, लेकिन इनमें कैनाइन बोले तो रदनक, लेकिन इनमें कैनाइन रदनक कैनाइन टीथ नहीं पाए जाते हैं, एब्सेंट होते हैं। लेकिन फिर भी ये कैसे होते हैं, ओमनीवोरस होते हैं। आप देख रहे हैं सर्वाहारी, ये मांस को भी खा लेते हैं, लेकिन इनमें मांस को काटने के लिए या फाड़ने के लिए कैनाइन दांत नहीं पाए जाते, राइट। यहां पर एग्जांपल लिख लीजिए, एक बेस्ट एग्जांपल है Rattus, R A double T U S, Rattus. इसको हम लोग रैट के नाम से जानते हैं, रैट दैट मीन्स चूहा कहते हैं इसको, ठीक है। दूसरा है मुस या मस, इसको हम लोग mouse, M O U S, mouse, that means मूसक कहते हैं। ये सर है तो चूहा ही, चूहा ही है, लेकिन इसकी प्रजाति है। जो रैट है वो छोटा होता है, जो मस होता है मूसक होता है, ये बड़ा होता है। एक और लिख लीजिए, फुनैम्बुलस, फनैम्बुलस, फनैम्बुलस को हम लोग गिलहरी कहते हैं। गिलहरी भी इसी में ही आती है, रोडेंट्स में, राइट। और एक यहां पर और लिख लीजिए, पार्क्यूपाइन। पार्क्यूपाइन को सेही कहा जाता है, पार्क्यूपाइन इसको हिंदी में कहते हैं सेही, ठीक है। तो ये कुछ यहाँ पर मैमल्स हैं जो रोडेंट, रोडेंटिया में रखे गए या रोडेंशिया ऑर्डर में इंक्लूड किए गए हैं। इसके बाद में हमारा जो सेवंथ ऑर्डर है उसका नाम है लेगोमॉर्का, सॉरी लेगोमॉर्फा। जो हमारा सेवंथ ऑर्डर है उसका नाम क्या है, लेगोमॉर्फा। तो नेक्स्ट हेडिंग डाल दीजिए लेगोमॉर्फा। इसके अंतर्गत लिखें पहला पॉइंट, इन सदस्यों में, इन सदस्यों में टू पेयर्स, इन सदस्यों में टू पेयर्स इंसीजर कृंतक, इन सदस्यों में two pairs incisor that means कृंतक टीथ पाए जाते हैं। दो जोड़ी मतलब चार, दो ऊपर जबड़े हुए होंगे, दो निचले जबड़े में होंगे। टू पेयर्स इंसीजर पाए जाते हैं जो कि वन पेयर, जो कि one pair upper jaw, one pair upper jaw तथा वन पेयर लोअर जॉ में, लोअर जॉ में स्थित रहते हैं, ये अरेंज्ड होते हैं, स्थित होते हैं, लोअर जॉ में अरेंज होते हैं, पाए जाते हैं या स्थित होते हैं। अगला पॉइंट, यह मैमल्स हर्बीवोरस होते हैं क्योंकि इसमें इंसीजर टीथ पाया जा रहा है। यह मैमल्स हर्बीवोरस, यह मैमल्स हर्बीवोरस, हर्बीवोरस होते हैं, जिस कारण यह मैमल्स हर्बीवोरस होते हैं, जिस कारण इनके अंदर, जिस कारण इनके अंदर कैनाइन टीथ, जिस कारण इनके अंदर कैनाइन टीथ एब्सेंट होते हैं, जिस कारण इनके अंदर कैनाइन टीथ एब्सेंट होते हैं। कुछ एग्जाम्पल बतौर यहाँ पर ऑर्गेनिज्म के नाम लिख लीजिए। पहला है ऑरिक्टोलेगस, Oryctolagus, L A G U S, Oryctolagus, इसको हम लोग रैबिट के नाम से जानते हैं। ऑरिक्टोलेगस को हम लोग रैबिट कहते हैं, खरगोश, ठीक है। नेक्स्ट यहां पर एक और लिख लीजिए, Lepus, L E P U S, Lepus, इसको हम लोग खरहा, that means horse, H A R E, हार, खरहा के नाम से जानते हैं। एक है पाइका, पी आई के ए, पाइका, ठीक है, या इसको हम लोग आकोटोना के नाम से भी जानते हैं, पाइका या Ochotona, O C H O T O N A, Ochotona, टोना टटका वाला नहीं, पाइका या आकोटोना। ये एक रैबिट है, कौन है? खरगोश है, लेकिन इस खरगोश में टेल नहीं पाई जाती, तो हम ये कह सकते हैं टेल लेस रैबिट। पाइका को हम लोग टेल लेस रैबिट के नाम से जानते हैं। ऐसा रैबिट जिनमें टेल नहीं पाई जाती उसको हम लोग आकोटोना कहते हैं। और अगर हम लोग आरिक्टोलेगस की बात करें, आरिक्टोलेगस की बात करें तो यहाँ पर जो रैबिट होगा इसमें टेल पाया जाता है, तो जिसमें टेल पाया जाता है वो आरिक्टो, आरिक्टोलेगस होता है, जिसमें टेल नहीं पाया जाता वो पाइका या आकोटोना होता है, ठीक है। चलिए तो नेक्स्ट ऑर्डर हमारा जो आठवां ऑर्डर है वो कौन सा है? कार्निवोरा। इसके अंतर्गत लिखें, कार्निवोरा के अंतर्गत लिखें, यह सदस्य मांसाहारी कार्निवोरस होते हैं, यह सदस्य मांसाहारी कार्निवोरस होते हैं जिनमें कैनाइन टीथ, दैट मीन्स रदनक दांत, जिनमें कैनाइन टीथ वेल डेवलप्ड, पूर्ण विकसित, वेल डेवलप्ड फॉर्म में पाए जाते हैं, वेल डेवलप्ड फॉर्म में पाए जाते हैं। अगला पॉइंट, यह टेरेस्ट्रियल व एक्वाटिक, यह टेरेस्ट्रियल व एक्वाटिक कंडीशन में या टेरेस्ट्रियल व एक्वाटिक कंडीशन में, दैट मीन्स दोनों कंडीशन में शिकार करते हैं, या टेरेस्ट्रियल व एक्वाटिक दोनों कंडीशन में शिकार करते हैं। अगला पॉइंट, अगला पॉइंट, इन सदस्यों में, इन सदस्यों में अपर जॉ का, इन सदस्यों में अपर जॉ का लास्ट प्रीमोलर, अपर जॉ का आखिरी प्रीमोलर एवं लोअर जॉ का, अपर जॉ का आखिरी प्रीमोलर एवं लोअर जॉ का फर्स्ट मोलर, पहला फर्स्ट मोलर, पहला मोलर दांत, ये टीथ है, लास्ट प्रीमोलर टीथ व लोअर जॉ का फर्स्ट मोलर टीथ मांस को, मीट को च्यूइंग, चबाने, मांस को चबाने व काटने में सहायक होता है, मांस को चबाने व काटने में सहायक होता है, जिसे, जिसे कार्नेशियल टीथ, जिसे carnassial teeth, C A R N I S I A L, carnassial teeth कहते हैं, जिसे कार्नेशियल टीथ कहते हैं। तो कुछ एग्जाम्पल हैं इंपॉर्टेंट, जैसे कि यहाँ पर पहला जो एग्जाम्पल आपको देखने को मिलेगा वो डॉग है, कुत्ता, जिसको हम लोग कैनिस फैमिलियरिस के नाम से जानते हैं। तो पहला जो यहाँ पर एग्जाम्पल है वो कौन है? Canis familiaris, familiaris, C A N I S, Canis familiaris, F A M I L I A R I S. Familiaris क्यों कहा जा रहा है? क्योंकि ये जो, अ, ह्यूमन की जो कम्युनिटी है, फैमिलीज हैं, उनमें ये पाला जा सकता है, तो इसलिए इसकी स्पीसीज यहाँ पर मैं दी है familiaris, Canis familiaris, that means यहाँ पर आपको मिलेगा डॉग, कुत्ता। ठीक है, ये कहाँ रखा गया, कौन सा ऑर्डर में रखा गया? कॉर्निवोरा में रखा गया, ये मांसाहारी है। अच्छा, कुत्ते जो होते हैं मांसाहारी भी होते हैं, कुछ कुत्ते मांसाहारी भी होते हैं, कुछ कुत्ते, अ, शाकाहारी भी होते हैं, यानी कि शाकाहारी में वो हरी चीजें नहीं खाते हैं लेकिन पकी हुई चीजें खाते हैं, राइट। दूसरा यहाँ पर एक और लिख लो, पैंथेरा लियो, Panthera leo, P A N T H E R A, Panthera leo. इसमें आपका कौन रखा गया? लॉयन रखा गया, दैट मीन्स शेर। लॉयन को यहां पर इंक्लूड किया गया। किसको इंक्लूड किया गया है? लॉयन को इंक्लूड किया गया है। अगला यहां पर लिख लो Acinonyx, Acinonyx, sorry Acinonyx, A C I N O N Y X, Acinonyx. इसको हम लोग चीता कहते हैं, चीता, C H double E T A H, cheetah. ठीक है, एक और लिख लो फिलिस डोमेस्टिकस। फिलिस डोमेस्टिकस यहां पर आती कैट, बिल्ली। कौन है? फिलिस डोमेस्टिकस, इसके जूलॉजिकल नेम है यहां पर कैट को हम लोग कहते हैं फिलिस डोमेस्टिकस। ये भी घरों में पाई जाती है, इसलिए डोमेस्टिकस के नाम से कह सकते हैं। एक और लिख लो पैंथेरा टाइग्रिस, नाम ही पता चल गया होगा, ये टाइगर होगा यहां पर। Panthera tigris, T I G R I S, Panthera tigris मतलब बाघ, टाइगर। कौन रखा गया? टाइगर यहां पर इंक्लूड किया गया। एक और लिख लो hyena, H Y A E N A, hyena, लकड़बग्गा, इसको हिंदी में कहते हैं लकड़बग्गा, हाइना। ये भी आपका क्या है, कार्निवोरा में रखा गया, इंक्लूड किया गया है। एक और लिख लो हर्पेस्टीज, हरपेस्टीज, हर्पेस्टीज में नेवला रखा गया है, मंगूज रखे गए हैं, या हम सॉरी हर्पेस्टीज को मंगूज कहते हैं, मंगूज, नेवला। तो जो नेवला है वो किस पर, इसको हम लोग जूलॉजिकल फॉर्म में क्या कह सकते हैं? हर्पेस्टीज, दैट मीन्स इसकी भी कई प्रजातियां हैं, ठीक है। तो हर्पेस्टीज में इसको रखा गया। हर्पेस्टीज कोई भी आगे जो उसकी स्पीसीज खोजी जाएगी या रखी जाएगी या जो भी है उसको रख सकते हैं, ठीक है। तो जीनस इसका क्या है? हर्पेस्टीज है। उसके बाद में यहाँ पर एक लास्ट लिख लो अरसर। अरसर में आपका बियर को रखा गया है, अरसर, यहां पर रखा गया है बियर, भालू। तो जो जीनस भालू का दिया गया है, बियर का दिया गया है, वो क्या है? अरसर, ठीक है। और भालू की भी कई प्रजातियां पाई जाती हैं, राइट। तो इस तरीके से हमारा ये ऑर्डर एट कंप्लीट होता है कॉर्निवोरा, राइट। और ये ऑर्डर भी काफी हम ये कह सकते हैं बड़ा है रोडेंशिया की तरह। इसके बाद में नाइन्थ ऑर्डर की अगर हम लोग बात करें तो नाइन्थ ऑर्डर यहाँ पर है सिटेशिया। तो नाइन्थ ऑर्डर हमारा है सिटेशिया। इसमें लिखा है पहला पॉइंट, यह सदस्य मुख्यतः, यह सदस्य मुख्यतः याद रखिएगा मैराइन, ओहो समुद्री जल में भी पाए जाते हैं। हाँ भैया, कुछ मैमल्स ऐसे हैं जो मैराइन में पाए जाते हैं, वाटर में पाए जाते हैं, समुद्री जल में पाए जाते हैं। तो कौन से हैं वो यहाँ पर देखेंगे। तो यह सदस्य मुख्यतः मैराइन कॉमा कार्निवोरस, कार्निवोरस मैमल्स होते हैं, कार्निवोरस मैमल्स होते हैं। यानी कि यहां पर जो सदस्य आते हैं, रखे गए हैं, वो मांसाहारी होते हैं, कार्निवोरस होते हैं और मैराइन वाटर में पाए जाते हैं, समुद्री जलों में पाए जाते हैं। अगला पॉइंट, यह मैमल्स फिश लाइक होते हैं, मछली के जैसे होते हैं लेकिन मछली नहीं होते हैं। तो क्या लिखा है, यह मैमल्स फिश लाइक होते हैं। अगला पॉइंट, इनमें, इनमें हेयर मतलब बाल, इनमें हेयर नहीं होते हैं, इनमें हेयर नहीं होते हैं, कॉमा एक्सटर्नल ईयर पिन्ना नहीं होता है, external ear that means pinna नहीं होता है, hair and external ear absent नहीं होता है, तथा, तथा फोर लिम्स जिसके अग्रपाद हैं, फोर लिम्स मॉडिफाइड होकर, परिवर्तित होकर, मॉडिफाइड होकर फ्लिपर्स चप्पू तैरने में सहायता करते हैं, फ्लिपर्स के रूप में चेंज हो जाते हैं, फ्लिपर्स के रूप में चेंज हो जाते हैं, चप्पू के रूप में परिवर्तित हो जाते हैं, जो स्विमिंग में, तैरने में, जो स्विमिंग में सहायता करते हैं, जो स्विमिंग में सहायता करते हैं, ठीक है। एक अगला पॉइंट लिख लें, इनमें हाइंड लिम्ब, मतलब अगर हम इनकी पश्चपाद की बात करें, पश्चपादों की बात करें, इनमें हाइंड लिम्ब एब्सेंट होते हैं, इनमें हाइंड लिम्ब पाए ही नहीं जाते हैं। और जो फोर लिम्ब होते हैं, अग्रपाद होते हैं, ये चेंज हो जाते हैं, मॉडिफाइड हो जाते हैं फ्लिपर में, चप्पुओं में, जो स्विमिंग में सहायता करते हैं, राइट। अब यहाँ पर अगर हम लोग बेस्ट एग्जाम्पल की बात करें, जो एग्जाम्पल यहाँ पर दिए गए, तो पहला यहाँ पर एग्जाम्पल है ब्लू व्हेल, ठीक है। इसको हम लोग बैलिनोटेरा मस्कुलोसस के नाम से जानते हैं। ब्लू व्हेल बैलिनोटोरा, बैलिनोटेरा मस्कुलोसस, मस्कुलो या मस्कुलस, सॉरी, बैलिनोटोरा मस्कुलस के नाम से इसको जानते हैं, मस्कुलोसस नहीं, बैलिनोटोरा मस्कुलस, इसको हम लोग ब्लू व्हेल कहते हैं। ब्लू व्हेल, नीली मछली। और आपको पता है ये जो व्हेल है, व्हेल मछली है, ये लार्जेस्ट, ठीक है, मतलब वर्ल्ड की सबसे लार्जेस्ट मैमल्स में से एक है, हम ये कह सकते हैं <clears throat> ब्लू व्हेल। एक और लिख लीजिए, Delphinus, Delphinus, D E L P H I N U S, Delphinus. इसमें डॉल्फिन को रखा गया, डेल्फाइनस को हम लोग डॉल्फिन कहते हैं, दैट मीन डेल्फाइनस इसका जीनस है, ठीक है। तो कॉमन नेम इसका क्या होगा, डॉल्फिन। तो जो डॉल्फिन फिश है, मतलब फिश नहीं मैमल है, सॉरी, डॉल्फिन क्या एक मैमल है जो फिश लाइक आपको दिखाई देती है, ठीक है, फिश की तरह वो होती है, मछली की तरह, एक्चुअल में वो मैमल है। एक और लिख लो, Physeter, P H Y, Physeter, S E T E R, Physeter, इसको हम लोग स्पर्म व्हेल के नाम से जानते हैं, स्पर्म व्हेल, ये स्पर्म की तरह दिखाई देती है, स्पर्म व्हेल। तो इस तरीके से हमारा ऑर्डर नाइन्थ कंप्लीट होता है, सिटेशिया। इसके बाद में ऑर्डर टेन डाल दीजिए, Sirenia, Sirenia, S I R E N I A, Sirenia.